So hello guys, what's up? I hope you are doing well. So आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं phenols और alcohals की एसिडिटी में कंपैरिजन के बारे में। इस वीडियो में हम देखेंगे कि फिनोल जो है ज़्यादा एसिडिक होते हैं अल्कोहल के कंपैरिजन में, क्यों? So let's start. My name is Rajendra, welcome at the platform of Study Smart. तो चलिए देखते हैं इसका आंसर। इससे पहले कि मैं आपको इसका आंसर बताऊं, मैं यहाँ पर सिंपली इसकी explanation से पहले मैं आपको यहाँ पर सिंपली इसको एक्सप्लेन करके यहाँ पर बताता हूँ, जिससे कि आपको जितना भी मैंने ऊपर, अ, लिखा हुआ है इसको समझने में आसानी होगी। सो लेट्स स्टार्ट. तो हम बात करते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं phenols की। तो फिनोल का स्ट्रक्चर इस तरह से रहता है हमारे पास, ये फिनोल है हमारे पास इस तरह से, ठीक है। और ये हमारे पास ये सिंगल बॉन्ड है, ठीक है। और ये हमारे पास रहता है अल्कोहल, ठीक है। Phenols और अल्कोहल में डिफरेंस क्या होता है? फिनोल में यहाँ पर हमारे पास बेंजीन की रिंग बनी रहती है, और जो सिंपल अल्कोहल होते हैं हमारे पास उसमें यहाँ पर एल्काइल ग्रुप रहता है, आर मीन्स एल्काइल ग्रुप, ठीक है। तो ये फिनोल जो है हमारा, हालांकि दोनों में फंक्शनल ग्रुप ओ एच है, यहाँ भी है, यहाँ भी दोनों में ओ एच है, ठीक है। डिफरेंस क्या है, यहाँ पर एल्काइल ग्रुप लगा है, यहाँ पर एराइल ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है। सो जो हमारे पास जो ये फिनोल रहती है ये ज़्यादा एसिडिक होती है एज कंपेयर टू अल्कोहल। ऐसा क्यों होता है? सो इससे पहले कि हम इसका आंसर देखें, हमें सबसे पहले पता होना चाहिए कि एसिड होते क्या है। सो ब्राउनस्टेड एसिड वो वाले, अ, कंपाउंड हमारे पास होते हैं जो इजीली जो है एक हाइड्रोजन आयन को रिलीज कर सकते हैं, ठीक है। सिंपली अगर हम कहें, कहें वो वाले कंपाउंड को हम एसिडिक कहेंगे जो इजीली जो है एक हाइड्रोजन एटम को रिलीज कर लेते हैं, ठीक है। जो मॉलिक्यूल जितनी जल्दी एक हाइड्रोजन आयन को जो है, सॉरी एटम का मैंने आयन, ठीक है, अ, वो वाला मॉलिक्यूल, कोई भी ऐसा मॉलिक्यूल जो बहुत जल्दी हाइड्रोजन आयन को रिलीज करता है उनको हम जो है अच्छे एसिड जो है कंसीडर करते हैं, ठीक है ना। उनको हम जो है स्ट्रॉन्ग एसिड कंसीडर करते हैं। जबकि वो वाले कंपाउंड जो बहुत मुश्किल से हाइड्रोजन आयन को जो है रिलीज कर पाते हैं उनको हम वीक एसिड कहते हैं, ठीक है। अगर हम इन दोनों में कंपेयर करें अल्कोहल और फिनोल में, तो हमें, हम देखते हैं कि जो फिनोल होता है हमारे पास वो ज़्यादा, यहाँ पर जो फिनोल होता है हमारे पास ये ज़्यादा एसिडिक है एज कंपेयर टू अल्कोहल। सो ऐसा क्यों? तो अब इसको जानने के लिए हमें एक एक को डिस्कस करना पड़ेगा, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट. तो ये हमारे पास यहाँ पर इस तरह से फिनोल रहता है, इस तरह से हमारे पास फिनोल रहता है, ठीक है। ये हमारे पास फिनोल है, यहाँ पर ओ है और यहाँ पर एच लगा है, ठीक है। इस तरह से हमारे पास फिनोल है। अब आपको पता है कि जो ये हमारे पास इस तरह के साइक्लिक फॉर्म्स रहती है, इनके अंदर जो है रेजोनेंस होता है, ठीक है। इनके अंदर क्या है, रेजोनेंस होता है। अब आपको पता है, आपने इंडक्टिव इफेक्ट के बारे में पढ़ा है, ठीक है। इंडक्टिव इफेक्ट, इंडक्टिव इफेक्ट दो तरह का होता है, या तो प्लस आई इफेक्ट हो सकता है या तो माइनस आई इफेक्ट हो सकता है, ठीक है। कुछ कंपाउंड या कुछ एटम हमारे पास ऐसे होते हैं जिनमें प्लस आई इफेक्ट होता है, और कुछ कंपाउंड या कुछ मॉलिक्यूल हमारे पास ऐसे होते हैं जिनमें माइनस आई इफेक्ट होता है, ठीक है। प्लस आई इफेक्ट मीन्स, हालांकि दोनों इंडक्टिव इफेक्ट के ही टाइप है, ठीक है।
Plus I effect means plus I effect अगर किसी एटम या मॉलिक्यूल के पास है, उसका मतलब ये कि उसके पास जो है अपने इलेक्ट्रॉन्स को आगे पुश करने की कैपेसिटी है, मतलब चेन में आगे खिसकाने की उसको जो है उसके पास जो है कैपेसिटी है, मतलब अपने इलेक्ट्रॉन को वो आगे की ओर पुश करेगा, ठीक है। अब हमें पता है कि जो ऑक्सीजन हमारे पास है उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर क्या है, कार्बन है, ठीक है, जैसा कि आपको पता है ये जो रिंग है इसमें कार्बन कार्बन यहाँ तक लगी हुई है, ठीक है। अब आपको पता है कि ऑक्सीजन और कार्बन में से ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी है, ऑक्सीजन की है। ऑब्वियस सी बात है कि ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, ठीक है। तो होना क्या चाहिए था, होना ये चाहिए था कि ऑक्सीजन को कार्बन के इलेक्ट्रॉन थोड़ा ऊपर ऊपर खींचना चाहिए था, क्योंकि ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी मींस इलेक्ट्रॉन खींचने की कैपेसिटी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर दो फैक्टर काम करते हैं, एक तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाला फैक्टर काम करता है और दूसरा रेजोनेंस वाला फैक्टर काम करता है, ठीक है। अब जो ये ऑक्सीजन एटम है हमारे पास, भले ही इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, लेकिन इसके पास होता है प्लस आई इफेक्ट, ठीक है। कौन सा इफेक्ट होता है इसके पास, प्लस आई इफेक्ट, ठीक है। प्लस आई इफेक्ट की वजह से क्या होता है, ये अपने इलेक्ट्रॉन को खींचता नहीं बल्कि उल्टा जो है डोनेट कर लेने लगता है, ठीक है। अपने इलेक्ट्रॉन्स को नीचे रिंग को देने लगता है, इस तरह से अपने इलेक्ट्रॉन को नीचे देने लगेगा, ठीक है। इससे क्या हो जाएगा, इससे क्या हो जाएगा, अब देखिए जब ऑक्सीजन जो है अपने इलेक्ट्रॉन्स को नीचे खिसकाएगा तो ऑब्वियस सी बात है ऑक्सीजन के ऊपर जो है इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी हो जाएगी, ठीक है। Plus I effect, plus I effect की वजह से क्या होगा, इलेक्ट्रॉन जो है ऑक्सीजन से दूर जा रहे हैं, भले ही ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है लेकिन जो है ये प्लस आई इफेक्ट उस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से भी ज्यादा है, ठीक है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी और प्लस आई इफेक्ट की आपस में लड़ाई होती है और जीतता कौन है इसमें, प्लस आई इफेक्ट जीतता है, ठीक है। उसकी वजह से क्या होता है, ऑक्सीजन जो है नीचे की ओर रिलीज हो गए और कार्बन के ऊपर क्या आ गया, पार, सॉरी, ऑक्सीजन के ऊपर क्या आ गया, पार्शियली पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि इसके इलेक्ट्रॉन थोड़ा नीचे चले गए, ठीक है। और नीचे रिंग, नीचे वाले कार्बन के ऊपर क्या जाएगा, पार्शियली नेगेटिव चार्ज, ठीक है, पार्शियली नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो है ये इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ पर जो, जो इलेक्ट्रॉन यहाँ से नीचे गए, जो इलेक्ट्रॉन इस कार्बन से नीचे गए खिसक गए, ठीक है, उससे जो है नीचे इस रिंग के अंदर जो है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे, ठीक है। वो कैसे बनेंगे वो वीडियो के लास्ट में डिस्कस करेंगे हम, लास्ट में मैंने उसकी इमेजेस डाली हुई है, ठीक है। अभी बस हमें यही जानना है कि ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन जो है नीचे की ओर पुश होते हैं, जिससे ऑक्सीजन के ऊपर क्या आ जाएगा, पार्शियली पॉजिटिव चार्ज, ठीक है, पार्शियली पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। अब क्या होगा, अब देखिए जो अनस्टेबल कंपाउंड है गाइस हमारे पास, वो जो है हमारी जो ये वर्ल्ड है उसमें जो है एग्जिस्ट नहीं कर सकते ज़्यादा। अब हमारे पास क्या है, ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है। क्या आपने कभी ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज देखा है? ठीक है, बहुत ही मुश्किल से हमें जो है पॉजिटिव चार्ज देखने को मिलता है। वैसे हमें देखने को ही नहीं मिलता ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, लेकिन हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है पॉजिटिव चार्ज। ये एक अनस्टेबल चीज़ है, मुझे इसको स्टेबल करना है, ठीक है। इतनी ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है ऑक्सीजन की और फिर भी इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज, तो ये तो बात बनी नहीं, मतलब ये एक अनस्टेबल कंपाउंड है, ठीक है। अब स्टेबल होने के लिए ये क्या करेगा, स्टेबल होने के लिए ये क्या करेगा, ठीक है। यहाँ पर तो प्लस आई इफ़ेक्ट का फंडा चला हुआ है, ठीक है। अब इस ऑक्सीजन को इलेक्ट्रॉन चाहिए तो चाहिए कहाँ से चाहिए, ठीक है, कहाँ से लाएगा अब ये? अब ये जो है इस हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में जो बॉन्ड बना है ना, इसके इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ़ खींचने की कोशिश करेगा, ठीक है। अब जैसे ही ऑक्सीजन ने नीचे की ओर इलेक्ट्रॉन रिलीज किया, अब ऑक्सीजन के ऊपर तो इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ये जो है इस हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ़ खींचेगा इस तरह से, ठीक है। जैसे ही ये हाइड्रोजन एटम के इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ़ खींचेगा तो क्या होगा, ये ऑक्सीजन का जो ये है, ऑक्सीजन का जो है, ऑक्सीजन का पॉजिटिव चार्ज जो है खत्म होने लगेगा, ठीक है, मतलब ये स्टेबल बनने लगे, स्टेबल होने लगेगा, ठीक है। तो इसीलिए क्या होता है, जैसे ही जो है प्लस आई इफेक्ट की वजह से ओ के इलेक्ट्रॉन्स नीचे की ओर जाते हैं, रिंग की ओर जाते हैं, तो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बॉन्ड की पोलैरिटी बढ़ जाती है। पोलैरिटी मींस दो पोल यहाँ पर बहुत जल्दी जल्दी बनने लगते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर, अब जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन यहाँ खिसकेंगे तो ऑक्सीजन के ऊपर क्या आता जाएगा, ऑक्सीजन न्यूट्रल होता जाएगा और एच जो है हमारा ये पॉजिटिवली चार्ज होता जाएगा। मतलब इस जो ये ओ और एच है, जैसे ही प्लस आई इफेक्ट की वजह से इलेक्ट्रॉन नीचे जाएँगे, ओ और एच की पोलैरिटी जो है, ओ और एच बॉन्ड की पोलैरिटी जो है बढ़ जाएगी, और जितनी ज़्यादा बॉन्ड की पोलैरिटी बढ़ती है उसके टूटने की जो है वो टूटता उतनी आसानी से है, ठीक है ना। सिंपल सी बात है, प्लस आई इफेक्ट की वजह से इलेक्ट्रॉन नीचे की ओर गए, ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया, तो ऑक्सीजन क्या करेगा, ऑक्सीजन के पास अब इलेक्ट्रॉन की भूख है, उस भूख को मिटाने के लिए क्या करेगा, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के जो ये बॉन्ड बना था उसके बीच में उसके इलेक्ट्रॉन को खींचने की कोशिश करेगा, ठीक है। अब जो है ये ऑक्सीजन जो है ईजिली इस इनके इस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को खुद खा लेगा, अकेले खा लेगा, और हाइड्रोजन एटम को क्या कर लेगा यहाँ से, हाइड्रोजन आयन को क्या कर लेगा यहाँ से, इस तरह से रिलीज कर लेगा, ठीक है। और बनेगा क्या हमारे पास, इस तरह से, जैसे हमारे पास ये था ना, इस तरह से, इस तरह से था, ठीक है। जैसे ही ये जो है इसने सारे के सारे इलेक्ट्रॉन खा लिए तो क्या हो जाएगा, ये यहाँ से चला गया, ये यहाँ से चला जाएगा, ठीक है, और ऑक्सीजन के ऊपर आ गया negative charge plus hydrogen ion. अब आप सोच रहे होंगे कि नेगेटिव चार्ज कैसे आया, ठीक है। अभी जो इससे पहले हम बात कर रहे थे वहाँ पर पार्शियली, यहाँ पर इस तरह देखिए, इस तरह यहाँ पर जो हो रहा था, ठीक है, तो यहाँ पर जो है कंप्लीटली जो है ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज नहीं था, कंप्लीटली नहीं था, कंप्लीटली नहीं लेना उसको, उसको हमने पार्शियली करना है, पार्शियली नेगेटिव, ठीक है, मतलब partially positive, sorry partially positive, मतलब थोड़ा सा पूरी तरह से, पूरी तरह से जो है ये पॉजिटिव नहीं हुआ था, ठीक है, पूरी तरह से इसने इलेक्ट्रॉन को लूज नहीं किया था, ठीक है, इसलिए जब जैसे ही हाइड्रोजन चला जाता है तो इसका फिनॉक्साइड आयन बन जाता है, इस तरह से, इस तरह से इसका फिनॉक्साइड आयन बन जाएगा। वो तीन इलेक्ट्रॉन यहाँ, छह इलेक्ट्रॉन यहाँ पर रहेंगे, नेगेटिव प्लस एच आयन। यहाँ देखिए बहुत आसानी से जो है एच पॉजिटिव जो है हमारा रिलीज हो गया, क्योंकि ओ के ऊपर पार्शियली पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ था प्लस आई इफेक्ट की वजह से, ठीक है। ये तो देखा हमने फर्स्ट वाला केस, एल्कोहल फिनोल वाला। अब हम देखते हैं एल्कोहल वाला केस, यहाँ पर बिल्कुल उल्टा होगा गाइस, ठीक है। तो मान लीजिए यहाँ पर मैंने कोई आर, एक एल्कोहल ले लो, कोई भी एल्कोहल ले लो, यहाँ पर मान लीजिए मैंने ले लिया आर सी एच थ्री, मैंने ओ सॉरी एक मिनट, मान लीजिए मैंने ले लिया C H three O H, ठीक है, और बड़ा कर लेता हूँ इसको मैं, इसको मैं और बड़ा कर लेता हूँ थोड़ा, C H three O H. अब ये एल्कोहल है, ठीक है, ये हमारे पास एल्कोहल है, ये हमारे पास एल्कोहल है। अब हम इसकी एसिडिटी को देखने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है। अब जो ये सी एच थ्री ग्रुप है गाइस, तो यहाँ पर जो ये हमारे पास था, पहले जो फिनोल थी हमारे पास वो एक साइक्लिक फॉर्म थी, ठीक है, लेकिन ये कैसा है, ये हमारे पास एक चेन की फॉर्म में है, ठीक है। अब जो ये सी एच थ्री है हमारे पास लगा हुआ सी एच थ्री, अब सी एच थ्री में भी होता है प्लस आई इफेक्ट, ठीक है, ये भी, इसमें भी काफ़ी ज़्यादा कैपेसिटी होती है अपने इलेक्ट्रॉन्स को चेन में आगे की ओर पुश करने की। ओके, तो ये सी एच थ्री क्या करेगा, C H three, C H three के पास भी प्लस आई इफेक्ट है, इसलिए ये क्या करेगा, आगे की ओर इलेक्ट्रॉन को पुश करेगा। जैसे ही आगे की ओर, अ, पुश करेगा इलेक्ट्रॉन को, तो ऑक्सीजन के ऊपर आ जा, क्या आ जाएगा, ऑक्सीजन के ऊपर आ गया हमारा पार्शियली नेगेटिव चार्ज, क्योंकि ऑक्सीजन को तो एक्सेस में मिल रहा है इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब ध्यान देना है यहाँ पर पार्शियली नेगेटिव लिखना है, ना कि कंप्लीटली आपने नेगेटिव कर देना है इसको, ठीक है। पार्शियली नेगेटिव मीन्स थोड़ा सा नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है, पूरी तरह से नेगेटिव नहीं होगा, ठीक है। भले ही ये पूरी तरह से नेगेटिव ना हुआ हो, लेकिन अब जो है कहीं ना कहीं ऑक्सीजन की भूख कम हो गई, ठीक है। अब यहां पर देखिए ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज्यादा है एज कंपेयर टू हाइड्रोजन, इसलिए ऑक्सीजन क्या कर रहा था, ऑक्सीजन जो है ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बॉन्ड, ये जो बॉन्ड है उसके इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचने की कोशिश कर रहा था, ठीक है। लेकिन जैसे ही इसको पीछे से यहां से इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं, पीछे से इलेक्ट्रॉन की इसको सप्लाई हो रही है, तो इसको, इससे क्या हो रहा है, ऑक्सीजन की जो इलेक्ट्रॉन खींचने की कैपेसिटी थी ना, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचने की जो कैपेसिटी थी वो घट जाएगी। क्यों घट जाएगी? क्योंकि ऑक्सीजन की जो भूख थी इलेक्ट्रॉन की वो कम हो रही है। किसकी वजह से? इस सी एच थ्री की वजह से, क्योंकि सी एच थ्री जो है प्लस आई इफेक्ट शो कर रहा है, मतलब इलेक्ट्रॉन को आगे की ओर रिलीज कर रहा है, आगे की ओर रिलीज कर रहा है, तो ऑक्सीजन की जो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने की भूख है वो कम हो रही है, ठीक है। उसकी वजह से ऑक्सीजन जो है इस हाइड्रोजन आयन को जो है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन जो है, ऑक्सीजन हाइड्रोजन बॉन्ड के, ऑक्सीजन हाइड्रोजन बॉन्ड के जो इलेक्ट्रॉन है उनको खींचने में ज़्यादा एबल नहीं होगा, ठीक है। सिंपल शब्दों में अगर हम कहें प्लस आई इफेक्ट की वजह से क्या होगा, सी एच थ्री के जो सी एच थ्री और ओ के बीच के जो इलेक्ट्रॉन थे वो ऑक्सीजन की तरफ ज़्यादा खिसकेंगे, उससे जो है ऑक्सीजन के ऊपर पार्शियली नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। और यहां पर क्या हो जाएगा हमारे पास पोलैरिटी में जो ये बॉन्ड था ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का जो बॉन्ड था वो कम पोलर हो जाएगा, लेस पोलर हो जाएगा वो, ठीक है, लेस पोलर हो जाएगा, ठीक है। यहां पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं हो पाएगा? अगर ऑक्सीजन इसके इलेक्ट्रॉन को खींचेगा ही नहीं तो पॉजिटिव चार्ज कहां से आएगा हाइड्रोजन के ऊपर? सिंपल सी बात है। मतलब जब, जब तक यहां पर पॉजिटिव चार्ज नहीं आएगा, मतलब जब तक ये इस बॉन्ड की पोलैरिटी नहीं बढ़ेगी, तो मतलब इस हाइड्रोजन आयन को यहां से निकालना बहुत मुश्किल है। निकालना मुश्किल है मतलब ये वीक एसिड है, बहुत जल्दी हाइड्रोजन को रिलीज नहीं कर पा रहा है, तो ये एक वीक एसिड है, ठीक है। अगर हम इसको फिनोल के साथ जो है कंपेयर करें, ठीक है, फिनोल में क्या हो रहा था, नीचे की ओर इलेक्ट्रॉन खिसक रहे थे रिंग को, ठीक है, ऑक्सीजन के ऊपर क्या आ रहा था, ऑक्सीजन के ऊपर क्या, क्या बन रहा था ऊपर वाले केस में, वहां पर पार्शियली पॉजिटिव चार्ज बन रहा था, ठीक है, वहां पर पार्शियली पॉजिटिव चार्ज बन रहा था, यहां पर उल्टा हो रहा है, यहां पर पार्शियली नेगेटिव चार्ज बन रहा है, ठीक है। वहां पर ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन को, ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉन खींचने की भूख बढ़ रही थी क्योंकि उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज था फिनॉक्साइड के आयन के ऊपर, ठीक है, जो फिनोल, फिनोल वाला केस ऊपर हमने देखा, जबकि इस केस में यहाँ पर पार्शियली नेगेटिव आ रहा है, मतलब उल्टा हो रहा है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन के, इलेक्ट्रॉन खींचने की कैपेसिटी कम हो रही है, ठीक है, क्योंकि इसके पास इलेक्ट्रॉन की सप्लाई ज्यादा हो रही है पीछे से, ठीक है। तो ये था, तो इस तरह से हमने देखा कि किस तरह से जो है फिनोल ज़्यादा एसिडिक होते हैं एज कंपेयर टू अल्कोहल। तो अब यहाँ पर आप इसका जो है स्क्रीनशॉट ले लें, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें। The phenols are more acidic than alcohols because due to resonance the oxygen atom of the alcoholic group releases electron towards the ring and gain partially positive charge. ये मैंने सारा का सारा आपको बता दिया, बस आपको एक बार इसको रीड करना, ठीक है। Due to this the polarity of O H bond increases and hence the release of H positive ion becomes easy, ठीक है। Also, the phenoxide ion so formed is more resonance stabilized as compared to phenol molecule, ठीक है। ये सारा का सारा मैंने एक्सप्लेन कर लिया है, अगर आपने explanation ध्यान से सुनी तो आप बिल्कुल इजीली इस क्वेश्चन को कर सकते हो। On the other hand in case of alcohol the phenomenon of resonance does not occur, यहाँ पर किसी भी तरह का हमारे को रेजोनेंस देखने को नहीं मिलता, ठीक है। ऑल्सो the alkyl group, अब जो एल्काइल ग्रुप लगा था आर वाला ग्रुप इसमें, ठीक है, also the alkyl group have plus I, plus I effect due to which it increases electron density over oxygen atom of OH, ठीक है। Due to increased density of electrons over oxygen of OH group, the polarity of OH bond decreases and release of H positive ion becomes difficult, ठीक है। ये सारा का सारा आप इजीली कर सकते हो अगर आपने explanation ध्यान से सुनी, ठीक है। एक बार फिर से आप इसको देख लो, अ, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लो, जल्दी से इसके स्क्रीनशॉट आप ले लो। फॉर्म्ड इस तक पहले, फॉर्म्ड इस तक हो गया, अब फॉर्म्ड इससे यहाँ तक कर लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। उसके बाद ये थर्ड स्क्रीनशॉट यहाँ से इस यहाँ तक ले लो, ठीक है। अब इसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे हम, ठीक है, रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, तो रिप्रेजेंट इसको इस तरह से करेंगे हम। यहाँ पर देख लीजिए, ये आपको अगर बड़ा क्वेश्चन है, ये जो हालाँकि जो क्लास प्लस टू है, ये जो है बोर्ड के एग्जाम में काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो अगर आपको, अगर तो आपको ये कम मार्क्स में आया हुआ है, वन या वन एंड हाफ मार्क्स का, तो ऊपर वाला यहाँ तक अगर आप लिखोगे तो चल पड़ेगा, ठीक है। लेकिन अगर बड़ा क्वेश्चन आया है तो आपको ये रिप्रेजेंटेशन भी देनी पड़ेगी। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से आप इनके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आपको बनाने हैं, इस तरह से इसको रिप्रेजेंट करना है। अब देखिए ये resonating structure, simple resonating structure बनाए हुए हैं, ठीक है, सिंपल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाए हुए। अब देखिए इन सभी स्ट्रक्चर में आपने आपको क्या कॉमन क्या दिख रहा है, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यहाँ देखिए अब जितने भी स्ट्रक्चर आपको मिल रहे हैं, ज़्यादातर स्ट्रक्चर जो आपको मिल रहे हैं उसमें आपको ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर गलती से ये पॉजिटिव हो गया, इसको आपने पार्शियली पॉजिटिव करना है, ठीक है, पार्शियली नीचे कर लिया, नीचे कर लिया, नहीं ठीक ही है ये वैसे, ठीक है। ये सारे के सारे आपको ड्रॉ करने हैं, ठीक है। ये सिंपल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है, ये आपको ध्यान से देखने हैं, ठीक है। अब जितने भी स्ट्रक्चर आपको रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर दिख रहे हैं, यहाँ पर आपको दिख रहा है कि ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, ठीक है। ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा मतलब ऑक्सीजन की जो है ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में जो जो बॉन्ड है उनको खींचने की कैपेसिटी इसकी बढ़ जाएगी, ठीक है, जब ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा, ठीक है। तो ये रेजोनेंस स्ट्रक्चर को आप इजीली इनको ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है, बिल्कुल सिंपल है ये, ठीक है। अब जैसे ही एक और इंटरेस्टिंग बात ये है, जैसे ही जो है ये अल्कोहल एक हाइड्रोजन एटम को, एक हाइड्रोजन आयन को रिलीज कर लेता है, ठीक है, जैसे ही ये एक हाइड्रोजन आयन को रिलीज कर लेगा, सॉरी यहाँ पर आप नेगेटिव कर लो इसके ऊपर, फिनोक्साइड आयन यहाँ पर नेगेटिव करना है आपने, ठीक है, जब ये इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन नीचे चले गए, यहाँ पर आपने नेगेटिव करना है ऊपर, ठीक है। जैसे ही अल्कोहल अल्कोहल ने जो है एक हाइड्रोजन आयन को रिलीज कर लिया, इस तरह से एक हाइड्रोजन आयन को इसने रिलीज कर लिया, ठीक है, इस तरह से हाइड्रोजन आयन को रिलीज कर लिया, यहाँ पर क्या आ गया फिर नेगेटिव चार्ज, ठीक है। तो देखने को क्या मिलता है कि जो फिनोक्साइड आयन बनता है, मतलब एल जो फिनोल है हमारे पास, अगर वो एक हाइड्रोजन एटम को रिलीज कर, एक हाइड्रोजन आयन को रिलीज कर ले, तो उसके बाद जो स्ट्रक्चर हमें मिलता है, जो फिनोक्साइड वाला जो स्ट्रक्चर हमें मिलता है, फिनोक्साइड आयन जो हमें मिलता है, वो और भी ज़्यादा स्टेबल होता है एज कंपेयर टू एल्कोहल, ठीक है। एज कंपेयर टू एल्कोहल, अगर हम एल्कोहल से कंपेयर करें तो जो फिनोक्साइड आयन होता है, जो एल्कोहल, ओ सॉरी, ये जो फिनोक्साइड आयन है, फिनोक्साइड आयन किससे बना? फिनोक्साइड आयन बना फिनोल से, ठीक है। तो देखने को क्या मिलता है, देखने को ये मिलता है कि जो ये फिनोक्साइड आयन, जो ये फिनोक्साइड आयन है हमारे पास, ये ज्यादा स्टेबलाइज है, ये ज्यादा स्टेबल है एज कंपेयर टू फिनोल, जिससे ये बना ना, जिससे ये बना, मतलब ये वाला जो स्ट्रक्चर था ये कम स्टेबल है, ये ज्यादा स्टेबल है। और हमें पता है कि जो चीजें ज्यादा स्टेबल होती है वो जल्दी बनती है, ठीक है ना। मतलब ये जो फिनोल है वो कोशिश करती है कि फिनोक्साइड आयन में कन्वर्ट हो जाए, ठीक है, क्योंकि जो ज्यादा स्टेबल चीज है वो बहुत जल्दी बनती है, ठीक है, अपने आप बन जाती है, ठीक है। तो यहां पर देखिए, इसमें भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आपने ड्रॉ करने हैं, ठीक है, इसमें भी आपने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आपने ड्रॉ करने हैं, ठीक है, इस तरह से। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि जो फिनोक्साइड आयन होता है, जो फिनोक्साइड आयन होता है वो मोर स्टेबल होता है एज कंपेयर टू फिनोल, इसलिए भी जो है फिनोल बहुत इजीली जो है एक हाइड्रोजन आयन को रिलीज कर देती है। वो कोशिश करती है कि हम जो है फिनोक्साइड आयन में कन्वर्ट हो जाएं, क्योंकि फिनोक्साइड आयन ज़्यादा स्टेबल है और ज़्यादा स्टेबल चीज़ें जो है जल्दी बनती है, ठीक है। ऑन the other hand अगर हम इसकी बात करें तो इस तरह से देखिए, यहाँ पर, यहाँ पर भी हम देख सकते हैं ये क्यों है, क्यों है जो ये हमारे पास फिनोक्साइड आयन है ये ज़्यादा स्टेबल है एज कंपेयर टू फिनोल। ऐसा क्यों कह रहा हूं मैं? ऐसा इसलिए क्योंकि यहां पर अगर आप देखें तो यहां पर चार्ज सेपरेशन हो रहा है। यहां देखिए पार्शियली पॉजिटिव पार्शियली नेगेटिव, जहां पर जो है चार्ज सेपरेशन हमें मिलता है वो चीज़ें थोड़ी कम स्टेबल होती है, जबकि यहां पर इस तरह का कोई चार्ज सेपरेशन नहीं है। यहां पर भी पार्शियल नेगेटिव है, यहां पर भी पार्शियली नेगेटिव है, ठीक है। जहां पर हमें चार्ज सेपरेशन मिलता है जिस स्ट्रक्चर में हमें, वहां पर उसकी स्टेबिलिटी जो है काफी कम होती है, उसकी स्टेबिलिटी कम होती है, ठीक है। इसकी स्टेबिलिटी कम है क्योंकि इसमें जो है चार्ज सेपरेशन मिल रहा है हमें, इसमें जो है किसी भी तरह का चार्ज सेपरेशन नहीं है, एक टाइप के चार्ज है, ठीक है। इसलिए जो है फिनोक्साइड आयन जो है ज्यादा स्टेबल है और ज्यादा स्टेबल चीजें जल्दी बनती है, इसलिए जो है फिनोल कोशिश करता है कि वो फिनोक्साइड आयन में कन्वर्ट हो जाए, ठीक है।
और नेक्स्ट हमारा ये तो अल्कोहल वाला ही है, ठीक है, ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर लिया। ये जो है आर, आर क्या करेगा, प्लस आई इफेक्ट की वजह से ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के ऊपर आ जाएगा पार्शियली कौन सा चार्ज, पार्शियली नेगेटिव चार्ज, क्योंकि आर ने जो है अपने इलेक्ट्रॉन आगे की ओर पुश किए प्लस आई इफेक्ट की वजह से। इससे क्या हो जाएगा, ओ और एच की पोलैरिटी जो है घट जाए, ओ और एच बॉन्ड की पोलैरिटी जो है घट जाएगी। पोलैरिटी घट जाएगी मीन्स एच एटम, एच जो आयन को रिलीज करना है जो है मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। ये होगी तो होगी, ये प्रोसेस होगी तो होगी, लेकिन बहुत मुश्किल से होगी, ठीक है, क्योंकि ऑक्सीजन के ऊपर पहले से ही नेगेटिव चार्ज आ चुका है, ठीक है। तो ये था कंप्लीट, uh, डिस्क्रिप्शन इस क्वेश्चन का। I hope you enjoy the video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।